Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको परसों बोला था कि Indian Economy के ऊपर भी हम MCQs करेंगे, तो आज lecture 1 देख रहे हैं MCQs on Indian Economy, और फिर, अ, सीरीज़ को कंटिन्यू करते रहेंगे आगे। प्रोसेस वही है, 5 MCQs करेंगे एक वीडियो के अंदर, एंड, अ, क्वेश्चन आएगा आपके सामने, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करनी है एंड फिर आगे बढ़ना है, ठीक है। अ, काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं इसमें मैं पास्ट ईयर्स से लूँगा और वो UPSC के ही एग्ज़ाम्स, अ, में से उनको मेनली मैं जो है पिकअप करूँगा। जैसे आपका CDS का एग्ज़ाम होता है, CAPF का एग्ज़ाम होता है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस जो, अ, सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम में भी आते हैं जो मुझे लगता है कि पूछे जा सकते हैं आपसे, अ, ठीक है। स्टेट सर्विसेज, वेरियस एग्जामिनेशन से भी मैं क्वेश्चंस लूँगा और कुछ क्वेश्चंस मैं खुद से भी आपके लिए लेकर के आऊँगा जो कंसेप्ट क्लैरिटी के लिए होंगे। जो क्वेश्चन पास्ट ईयर के होंगे वो मैं आपको बता दूंगा कि ये इस साल में इस पेपर में आया था, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला सवाल देखते हैं। पहला सवाल कहता है devaluation usually causes the internal price to. Devaluation से इंटरनल प्राइस के ऊपर क्या इफेक्ट आता है? फॉल, राइज, रिमेन अनचेंज्ड या नन ऑफ these. सबसे पहले तो इसमें क्वेश्चन को समझना जरूरी है कि ये बात यहाँ पर क्या कर रहा है। डीवैल्यूएशन क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए और इंटरनल प्राइस क्या हुआ वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? ऑप्शन सी, अनचेंज्ड रहेगा, ठीक है। सबसे पहले तो डीवैल्यूएशन क्या होता है? Devaluation basically deliberate downward adjustment of the value of country's currency, ठीक है। डेलिबरेटली अगर कोई कंट्री अपनी करेंसी को किसी दूसरी करेंसी के मुकाबले गिरा रही है, फॉर एग्जांपल इंडिया अगर डेलिबरेटली कह रहा है कि भाई मेरा अभी 40 रुपए का एक डॉलर है, इसको 50 रुपए एक डॉलर पर लेकर जाना है, यानी कि हम अपने रुपी की वैल्यू डॉलर के मुकाबले जानबूझकर गिरा रहे हैं, डेलिबरेटली गिरा रहे हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? डीवैल्यूएशन, ठीक है। अब डीवैल्यूएशन हो रहा है यानी कि रुपी डॉलर के मुकाबले गिर गया। अब कोई प्रोडक्ट है, फॉर एग्जाम्पल एक पेन है, अब ये पेन का डॉलर से कुछ लेना देना नहीं है, ये इंडिया में बनता है, ठीक है। और इस पेन को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल है वो भी सारा इंडिया में से आ रहा है, कैपिटल भी सारी इंडिया में से आ रही है, लेबर भी सारी इंडिया में से आ रही है, सारी चीजें इंडिया की हैं, हमें कुछ जो है इंपोर्ट नहीं करना पड़ रहा है इस प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो उस केस में जो इस पेन का इंटरनल प्राइस है, चाहे डॉलर 40 रुपए का हो जाए या 50 का हो जाए या 60 का हो जाए, ये पेन का रेट उतना ही रहेगा। लेकिन दूसरी जगह एक पेन है, एक स्पेशल पेन है, इसकी रिफिल जो है हम कहीं से इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये रिफिल जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं ये हमें डॉलर्स में इसकी पेमेंट करनी पड़ती है। तो उस केस में क्योंकि हम बाहर से कुछ सामान मंगा रहे हैं, ठीक है, उस केस में प्राइस जो है वो इंक्रीज कर जाएगा अगर रुपया गिरता है, ठीक है ना। क्योंकि अगर पहले 40 रुपए का डॉलर था और अब 50 रुपए का हो गया है, और एक रिफिल पहले एक डॉलर का आता था, यानी कि पहले वो 40 रुपए में रिफिल आ जाता था, 50 रुपए में आएगा, तो इंडिया के हिसाब से वो पेन महंगा हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर रुपये का जो रेट है वो डॉलर के मुकाबले बढ़ता है, यानी कि पहले चालीस रुपए का एक डॉलर था, अब तीस रुपए का एक डॉलर रह गया, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में हम जब किसी को बाहर सामान बेचेंगे, है ना, तब उसको नुकसान होगा, जो एक्सपोर्टर है उसको नुकसान होगा। क्यों? पहले अगर वो पेन फॉर एग्जांपल इंडिया में प्रोड्यूस हुआ हुआ पेन वो एक डॉलर में यूएसए में बेच, भेजता था, बेचता था, एक्सपोर्ट करता था, तो उसको उस एक पेन पे एक डॉलर मिलता था और एक डॉलर के उसको चालीस रुपए मिल जाते थे, इंडिया में मजा आ जाता था। अभी भी उसको पेन का यूएस में तो एक डॉलर ही मिल रहा है, पर अब रुपए रह गए तीस, क्योंकि करेंसी की वैल्यू जो है वो कम बढ़ गई है, तो अब उसको सिर्फ तीस रुपए मिलेंगे रुपए के हिसाब से। तो इस वजह से इसमें एक्सपोर्टर का नुकसान हो जाता है अगर हमारी करेंसी जो है वो डीवैल्यू होती है या डेप्रीशिएट, सॉरी अप्रीशिएट होती है, ठीक है। अगर हमारी करेंसी जो है, सॉरी मैं उल्टा बोल गया, अगर हमारी करेंसी अप्रीशिएट होती है तो उस केस में जो एक्सपोर्टर है उसको नुकसान है। अगर हमारी करेंसी जो है वो डीवैल्यू होती है या डिप्रीशिएट होती है, उस केस में एक्सपोर्टर को फायदा है, इंपोर्टर को नुकसान है, ठीक है। उस केस में एक्सपोर्टर को फायदा है और इंपोर्टर को नुकसान है, ये चीज आपने ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब डीवैल्यूएशन जब हम टर्म यूज करते हैं, हम ये उन कंट्रीज के लिए यूज करते हैं जहां पर फिक्स्ड एक्सचेंज रेट होता है, क्योंकि डीवैल्यूएशन में मैंने आपको क्या बोला, डेलिबरेटली अगर किसी कंट्री ने किया है, ठीक है। अगर जहां पर फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम नहीं है वहां पर तो मार्केट मैकेनिज्म से कंट्री डेप्रिशिएट या अप्रिशिएट होती है, वहां पर कंट्रीज इंडिविजुअली कोई उसमें करेंसी के साथ मैनिपुलेशन नहीं कर सकती, ओके। तो कई बार हम टर्म्स डीवैल्यूएशन को कंफ्यूज कर देते हैं डेप्रिसिएशन के साथ। डेप्रिसिएशन जो है वो बेसिकली आपकी उन करेंसीज में होती है जहां पर फ्री मार्केट मैकेनिज्म जो है वो फॉलो किया जा रहा है, जहां पर फिक्स्ड एक्सचेंज रेट या semi fixed exchange rate follow किया जाता है, वहां पर डीवैल्यूएशन टर्म हम यूज करते हैं, ओके। आई होप आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा सारा। चलो सेकंड क्वेश्चन देखो, the supply side economics lays greater emphasis on the point of view of. Supply side economics किसके पॉइंट ऑफ व्यू पे ग्रेटर एम्फेसिस ले करता है? प्रोड्यूसर के पे, ग्लोबल Economy पे, कंज्यूमर या फिर मिडलमैन। सप्लाई साइड इकोनॉमिक्स, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर जरा सी भी इकोनॉमिक्स आपने पढ़ी है इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में, अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के थे तब तो बहुत ही अच्छा, नॉन मेडिकल बैकग्राउंड के थे या मेडिकल बैकग्राउंड के थे तो शायद थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो supply side economics basically producers को कंसर्न करती है, alright. So supply side economics lays greater emphasis on the point of view of producers, whereas demand side economics की जब हम बात करते हैं तो वो कंज्यूमर के इंटरेस्ट की बात करती है, ठीक है। तो supply side economics is for emphasis on producers and demand side economics is for interest of consumers, okay, ये याद रखेंगे। चलिए थर्ड क्वेश्चन आपके सामने आ गया। ये क्वेश्चन सीडीएस 2016 में पूछा जा चुका है।
Which of the following is not a public good? इनमें से कौन सा पब्लिक गुड नहीं है? चार ऑप्शंस हैं, electricity, national defence, light house या पब्लिक पार्क्स। इनमें से कौन सा आपका जो है पब्लिक गुड की डेफिनेशन में नहीं आता। देखो इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं और बच्चे फंस जाते हैं इनमें, क्योंकि ये एनसीईआरटी हमने ढंग से पढ़ी नहीं होती ना, तो इसी वजह से ये चीज़ें रह जाती हैं। पर ये इतना मुश्किल सवाल है नहीं अगर पढ़ा हुआ हो। आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन ए, इलेक्ट्रिसिटी। देखो बाकी के जो तीनों हैं, नेशनल डिफेंस, लाइट हाउस और पब्लिक पार्क, ये तीनों के तीनों पब्लिक गुड की डेफिनेशन में आते हैं, ठीक है। अभी पब्लिक गुड, गुड की डेफिनेशन भी हम आगे करेंगे, अभी पब्लिक गुड के ऊपर एक और क्वेश्चन दिखाऊंगा, उसके बाद करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी फिर क्या है? अब आप कहोगे सर इलेक्ट्रिसिटी तो सबके घर पे आती है, सबका अधिकार है, तो वो भी पब्लिक गुड हुआ। नहीं, इलेक्ट्रिसिटी को हम रखते हैं क्लब गुड की डेफिनेशन में, ठीक है। क्लब गुड की डेफिनेशन में होता क्या है बेसिकली, ये वो रिसोर्सेज होते हैं जो अवेलेबल तो इजीली होते हैं। अब बिजली, अगर आप शहर में रह रहे हो, बिजली इजीली अवेलेबल है, लेकिन it can be easily prevented from being consumed और कंजम्पशन कैन बी रिस्ट्रिक्टेड। लेकिन सरकार चाहे तो आपकी कंजम्पशन रोक सकती है या लिमिट उसके ऊपर लगा सकती है, ठीक है। ये कब किया जाता है? ताकि जो डिप्लीशन है या ओवर यूज है उन रिसोर्सेज का, वो कम किया जा सके, ठीक है जी। So such goods are made deliberately scarce in order to increase their value and discourage over consumption. तो इस तरह के गुड्स को डेलिबरेटली स्केर्स बनाया जाता है ताकि उनकी वैल्यू इंक्रीज की जा सके और उनका ओवर कंजम्पशन डिस्करेज किया जा सके। इलेक्ट्रिसिटी के साथ भी ऐसा ही होता है, ठीक है। इंटरनेट, रोड्स, सिनेमा, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारे के सारे क्या है, एग्जाम्पल हैं क्लब गुड्स के। ऑलराइट, चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। What is meant by club goods, sorry public goods. और ये क्वेश्चन भी जो आपका है सीडीएस 2015 के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ऑप्शंस हैं, a public good is a commodity produced by the government. Option B, a commodity whose benefits are indivisibly spread among the entire community. A government scheme that benefits the poor household. Any commodity that is very popular among general public. इसमें क्या आंसर होगा पब्लिक गुड? देखो चारों ऑप्शंस बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, ठीक है। देखो a commodity produced by the government, government तो ऐसी कमोडिटी भी प्रोड्यूस करती है जो सेल के ऊपर लगती है, ठीक है, तो वो पब्लिक गुड कैसे हुआ? पब्लिक गुड कैसे हुआ? हु कैन, गवर्नमेंट बहुत सारे एरियाज में मैन्युफैक्चरर है तो, और सेल सिर्फ उसको हो रही है, who can afford it, who can buy it, then how is government, if government is producing a commodity तो how we can say that वो एक पब्लिक गुड है? We can not, we can not say so.
Are you getting my point? Alright, तो ऑप्शन वन गलत हो जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी क्या कहता है? A government scheme that benefits the poor household. अब पब्लिक गुड की डेफिनेशन क्या होती है? पब्लिक गुड कहता है कि वो गुड्स जो सबको अवेलेबल है, not specifically to the poor household, they are available to every section of the society, to every person of the society, to every person of India. Okay, so ये जो गवर्नमेंट स्कीम जो बेनिफिट कर रही है पुअर हाउस होल्ड को, ये बेनिफिशियरी स्कीम्स हैं, ये बेनिफिट स्कीम्स हैं, ये सोशल स्कीम्स हैं गवर्नमेंट के, लेकिन आप इसको पब्लिक गुड नहीं कह सकते। ऑप्शन डी कहता है any commodity that is very popular among the general public. अब कोई कमोडिटी जनरल पब्लिक के अंदर पॉपुलर है तो आप उसको पब्लिक गुड की डेफिनेशन में नहीं रख सकते क्योंकि वो उसको डिफाइन नहीं करता। तो पब्लिक गुड क्या होता है? वो commodity whose benefits are indivisibly spread, यानी कि इंडिविजिबली स्प्रेड का क्या मतलब होता है कि किसी के यूज करने से किसी दूसरे का अधिकार उसमें नहीं मरता, ठीक है। इसीलिए हम पब्लिक, और यहां पर ऑप्शन होगा आपका बी, इसीलिए हम पब्लिक गुड्स को क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं कि they are non excludable and non rivalrous, क्योंकि ये सारी सोसाइटी को प्रोवाइड किए जाते हैं इसलिए नॉन एक्सक्लूडेबल है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अमीर गरीब को प्रोवाइड करे जा रहे हैं या किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन, सबके लिए है। नॉन राइवलरस क्यों इनको कहा जाता है? क्योंकि अगर एक इंडिविजुअल इन गुड्स को कंज्यूम कर रहा है तो दूसरे इंडिविजुअल के लिए इसकी अवेलेबिलिटी कम नहीं होती, उसके लिए भी उतना ही अवेलेबल है, या फिर उसको एक्सक्लूड नहीं किया जा सकता इसको यूज करने से। Example, education, infrastructure, light houses, flood control system, knowledge, fresh air, national security, official statistics, ये सारे क्या हैं? पब्लिक गुड्स के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। थोड़े से एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं जनरल से जो पूछे जा सकते हैं पेपर के अंदर। ओके, चलो अब पब्लिक गुड्स जो होते हैं इनमें एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है जिसको हम बोलते हैं free rider problem. Free rider problem क्या होती है? जब मुफ्त का सामान मिलता है तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है। ऐसा कहते हैं ना, जब कोई चीज बिना मेहनत के बिना खर्चे के मिल जाए तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है, तो वही होती है फ्री राइडर प्रॉब्लम, ठीक है। क्योंकि यूज के ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आपको एक्सक्लूड नहीं किया जा रहा उसको यूज करने से, आपको पे भी नहीं करना पड़ रहा उसको यूज करने के लिए। कुछ लोग कहेंगे सर टैक्स पे करते तो हैं, पर टैक्स सब लोग पे नहीं करते, टैक्स के ब्रैकेट्स बने हुए हैं, ठीक है। जो रिच सेक्शन है वो टैक्स पे करता है, तो उसमें आप टैक्स पेमेंट को नहीं लेकर के आ सकते कि हाँ मैं तो पब्लिक गुड के लिए टैक्स पे कर रहा हूं तो मेरा हो गया, ऐसा नहीं है। ओके, तो free rider problem is shared as the burden on a shared resource. Burden कैसे? When a person is using और over using this goods without paying his और her fair share of it, ठीक है। ओवर यूज आप कर रहे हैं लेकिन आप टैक्सेस भी नहीं पे कर रहे हैं, अगर आप टैक्स ब्रैकेट में आ भी रहे हैं तब भी आप जो है टैक्स इवेजन कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये फ्री राइडर प्रॉब्लम यहाँ पर होती है। जैसे पंजाब के फार्मर्स के साथ ये बड़ा सारा केस होता था, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद वहाँ पर वाटर सप्लाई जो है वो कम्प्लीटली फ्री कर दिया गया कि फार्म्स में वाटर सप्लाई जो है वो फ्री रहेगा, जिसकी वजह से जो सैलिनाइजेशन का प्रॉब्लम है एग्रीकल्चर में पंजाब में वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा। जो मिट्टी है उसका सेलिनिटी जो है, उसका सॉल्ट कंटेंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने लगा, क्योंकि पानी फ्री था, बिजली फ्री थी खेतों में ट्यूबवेल चलाने के लिए, तो इनडिस्क्रिमिनेट यूज हो रहा था पानी का, जितना नहीं चाहिए था उससे ज्यादा हो रहा था, जितना क्रॉप को नहीं चाहिए होता था उससे भी ज्यादा पानी इस्तेमाल हो रहा था। और पानी अगर स्टैंडिंग वाटर रहेगा जमीन के ऊपर तो वहां पर सेलिनाइजेशन होगी ही होगी, ठीक है। तो ये एक फ्री राइडर प्रॉब्लम का एग्जाम्पल है। ऑलराइट, चलिए लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which one of the following term is used in economics to denote a technique for avoiding a risk by making a counter acting transaction? CDS 2016, ठीक है। इकोनॉमिक्स में कौन सी टर्म यूज की जाती है जो एक टेक्निक है जिससे आप फ्यूचर अपना जो रिस्क है उसको अवॉइड कर सकते हो एक काउंटर एक्टिंग ट्रांजैक्शन करके? Option A dumping, B hedging, C discounting या डी डिफ्लेटिंग। अगर ज़रा सी भी इकोनॉमिक्स पढ़ी है, बहुत आसान सवाल है, बिल्कुल भी मुश्किल सवाल नहीं है, पर अगर इकोनॉमिक्स से दूर दूर का रिश्ता नहीं है तो डेफिनेटली मुश्किल है, ठीक है। आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन बी हेजिंग, ठीक है। तो हेजिंग को डिफाइन करते हैं तो hedging is basically a risk management strategy which is employed to offset losses in investment by taking an opposite position in a related asset. Now for example if you are holding a asset, ठीक है, आज फॉर एग्जांपल थर्ड अप्रैल है and you are holding a asset, आपको डर लग रहा है कि यार ये जो मेरे पास एसेट है या ये जो मेरे पास प्रोडक्ट है इसका प्राइस है फ्यूचर में डिक्लाइन कर जाएगा, ठीक है। तो आप एक पर्सन को हेज कर देते हो अपना प्रोडक्ट ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल के लिए, ठीक है, आज के प्राइस पे। आपने कहा कि आज प्राइस है हंड्रेड रुपीज़, तो मैं तुझे ट्वेंटी फिफ्थ को हंड्रेड रुपीज़ पर ही ये प्रोडक्ट जो है दूंगा, ठीक है, या ये सिक्योरिटी जो है सेल कर दूंगा। तो एक तरह से आपने अपनी पोजीशन सिक्योर कर ली, आपने अपने फ्यूचर लॉसेज जो है उनको ऑफसेट कर दिया। लेकिन यहाँ पर एक रिस्क भी है कि आपका ये सौ की जगह दो सौ का हो जाए तो आपको प्रॉफिट भी नहीं मिलेगा, आपका फिर भी सौ का ही रहेगा, ठीक है। तो प्रॉफिट का जो पोटेंशियल प्रॉफिट है वो भी आपका रिड्यूस हो जाता है, साथ ही साथ लॉस भी रिड्यूस हो जाता है। Okay, hedging strategies mainly derivatives में, ऑप्शन और फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके, चलिए तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे पांच क्वेश्चन जो है इकोनॉमिक्स के खत्म हुए। आई होप आपको मज़ा आया होगा। अभी और भी बहुत सी वीडियोस देखेंगे इकोनॉमिक्स की, चिंता ना करें, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना है, कर लिया है तो शेयर ज़रूर करना है, अ, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है, वीडियोस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं, बाकी की प्लेलिस्ट्स वो भी देखनी है। एंड मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।